लाजपत नगर मार्केट है, उनके साथ बैठ के हड़ताल करते हैं। और अगर <clears throat> Chandni Chowk में किसी माता के मंदिर की मूर्ति टूटती है तो लाला जी उनके जाकर समर्थन में खड़े होते हैं। ये जो गुरु घर तोड़ा गया है ravidas जी महाराज का, ये ऐतिहासिक स्थान था जिसके बारे में मैं बताता हूं आपको। छह सौ वर्ष पहले जब इस दिल्ली पर सिकंदर लोधी का राज था, है ना, जो आज कहते हैं ना कि हम इस देश के हुक्मरान हैं, जो लोग बने हुए हैं, पांच दिन की हुकूमत पे इतना गुरूर, वो तो सदियों से सुल्तान थे जो मुसलमान थे, है ना, उन्होंने पूरा परचम लहराया यहाँ पर। उन लोगों ने भी हमारे गुरुओं को सम्मान दिया और सिकंदर लोधी ने गुरु महाराज को अपना गुरु धारण किया और वो जो जमीन थी, तीन एकड़ जमीन, वो गुरु जी के नाम से अलॉट करी गई, उस सरकारी कागजात में लिखा गया। ये उस समय से है जब ये डी डी ए वी डी ए क्या इस देश में कोई आजादी ही नहीं थी, है ना, मुगलों का राज था।
जी
उस मंदिर को किस नीयत से तोड़ा गया, इससे समझने की बात है। इनको दिक्कत मंदिरों से नहीं है, मंदिर तो वाल्मीकि के बहुत है भगवान के मंदिर, आपको माता के भी बहुत मिल जाएंगे, बहुत सारे मिल जाएंगे। लेकिन जो एक्टिविस्ट हैं, जो संत एक्टिविस्ट हैं, जैसे ravidas जी महाराज, वो सीधा सीधा कुठाराघात करते थे जातिवाद पर, और इस जो हिंदू व्यवस्था जो बना रखी इन लोगों ने, इस पे पूरा सीधा का सीधा निशाना साधते थे।
जातिवाद पर वर्ण व्यवस्था वर्ण व्यवस्था है।
वो कहते थे, ऐसा चाहूं राज में जहां मिले सबन को अन्न, छोट बड़ा सब सम बसे, ravidass रहे प्रसन्न। ravidass महाराज सिर्फ जो है ना रविदासियों के गुरु नहीं है, सिर्फ चमार समाज के गुरु नहीं है, वो इस देश में मानवता के प्रेरणा स्रोत हैं। उन्होंने हमेशा मानवता के लिए बातें रखी। ravidass महाराज जी ने एक बात कही थी, मन चंगा ते कटौती में गंगा। अरे तुम बगल में खंजर रख के चलते हो आर एस एस के लोगों, भाजपा के लोगों। अगर हम हिंदू हैं तो आज कहाँ गए आर एस एस के लोग, कहाँ गए विश्व हिंदू परिषद के लोग, कहाँ गए बजरंग दल के लोग, कहाँ गए करणी सेना के लोग, कहाँ गए तमाम हिंदू संगठन। अगर हम हिंदू हैं तो आओ हमारी लड़ाई में हमारे साथ, दिखाओ इस केंद्र की अंधी बहरी सरकार को कि हिंदू कितनी ज्यादा शक्ति में है। लेकिन नहीं, इस देश में हम हिंदू जब होते हैं जब चुनाव होता है। इस देश में हम जब हिंदू होते हैं जब मुसलमानों के साथ दंगे होते हैं, नहीं तो हम लोग चूड़े, चमार, धानक, तेली, तमोली, जाट, गुज्जर, अहीर, यादव, फलाना ढिकड़ा, ये ये होते हैं हमारे औकात बिताते हैं।
सर, ये जो मंदिर का जो मसला है, ये पिछले कई साल से ज़मीन को लेकर विवाद चला आ रहा था। पहले मामला सेशन कोर्ट में गया, फिर वहां से हाई कोर्ट में गया, फिर सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट में गया। क्या लगता है आपको, क्या जो मंदिर समिति है वो इसमें सही तरह से पैरवी नहीं कर पाई?
देखिए, मंदिर वहीं बनाएंगे, हैं, तारीख नहीं बताएंगे, रामलला हम आएंगे। तुम्हारा राम राम और हमारा भगवान कुछ नहीं। अरे उस राम का तो फैसला अभी तक हुआ नहीं सुप्रीम कोर्ट में।
इस हमारे जो सही में राम का अस्तित्व मुझे नहीं पता है कि नहीं है, काल्पनिक है क्या है, लेकिन हमारे रविदास महाराज का अस्तित्व है।
उनका तो अभी तक कोई वंशज भी नहीं मिला है, वो फर्जी तरीके से बातें सामने आ रही हैं।
अरे आप एक चीज देखिए ना, जो वाल्मीकि भगवान है जिन्होंने रामायण की रचना की, उन्होंने एक बार भी भगवान राम नहीं लिखा। उन्होंने उस रामायण में हजारों बार ये लिख रखा राजा रामचंद्र। राजा हो सकते हैं, दशरथ के बेटे हो सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग रावण की बात करें ना तो महात्मा रावण कई सौ बार लिखा हुआ है उसी रामायण वाल्मीकि भगवान ने, ठीक है। लेकिन उस रावण को ये लोग जलाते हैं, है ना। और उस रामलीला देखने जब लोग जाते हैं, जब लोग रेल के नीचे आए कट के मरते तो भगवान प्रकट नहीं होते। जब किसी बहन बेटी का बलात्कार होता है तो कोई माता दुर्गा प्रकट नहीं होती। गजब के लोग हैं। चलो छोड़ो, उस चीज में नहीं जाते हम, लेकिन रविदास जो महाराज का मंदिर है ना, वो वहीं बनेगा। अपने आंख और नाक और कान खोल के सुन लो मनुवादी लोगों, इस समाज को मत सड़क पे उतारो। ये समाज जब सड़क पे आता है ना तो खून की क्रांतियां होती हैं। हम नहीं चाहते कि देश बर्बाद हो, हम नहीं चाहते कि अपने ही देश के लोग अपने देश के लोगों से भिड़ें, अपने ही देश के पुलिस वाले अपने लोगों के ऊपर जैसे कश्मीर में गोलियां चला रहे हैं वैसे चलाएं। और मैं बताऊं आपको, हमारे महापुरुषों ने इस देश में ऐतिहासिक लड़ाइयां लड़ी हैं। अशोक का जो सम्राट अशोक थे, कलिंगा का युद्ध लड़ा सम्राट अशोक ने, वो हमारे पूर्वज थे, वो भी इसी समाज से थे। इस देश में कोरेगांव की घटना कितनी बड़ी हुई, वो हमारे पूर्वज थे। दो अप्रैल का आधुनिक कॉन्स्टिट्यूशनल आंदोलन हमने किया, जिसमें उपकार बावरा जैसे लोगों पे देशद्रोह का मुकदमा लगा दिया और बहुत सारे लोग जेल में बंद हैं अभी भी, ठीक है। और ये जो इक्कीस का जो ऐतिहासिक आंदोलन होने जा रहा है, बहुत सारे चंगू मंगू घूम रहे हैं देश में, है ना, बहुत सारे चंगू मंगू घूम रहे हैं। ये जो श्रेय लेने की कोशिश कर रही है, कुछ लोग बाबा साहब के नाम से दुकान चला रहे हैं और फॉर्च्यूनर में चलते हैं, ठीक है, दुकान चला के फॉर्च्यूनर में चलते हैं।
जी जी।
कुछ लोग चाहते हैं कि इसको कैश कर लें, और मैं बताऊं वो लोग राजनीतिक पार्टी भी बनाएंगे उनकी मनसा। और दो हज़ार बीस का जो चुनाव है ना, उसमें सेटिंग भी करेंगे कांग्रेस से, चुनाव भी लड़ेंगे, पहले बता रहा हूं। वो लोग इस आंदोलन को चुनावी आंदोलन बनाना चाहते हैं, इसलिए कुछ लोगों ने ये भ्रांति फैला दी। दिल्ली के लोगों पर एलिगेशन लगता है कि दिल्ली के लोग कुछ नहीं करते, इसलिए दिल्ली के तमाम संगठनों ने, तमाम लोगों ने, बलविंदर भाई ने, उपकार भाई ने, हमने, सब ने, बहुत सारे संगठनों ने मिलकर आवाज उठाई है और उन संतों ने भी उठाई है। जो बागमारे साहब है वो भी हमारे साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस है, उन्हें भी कहा कि उन्नीस तारीख का जो आंदोलन है वो दिल्ली के लोग जो है ना कर रहे हैं, और जो उसमें सहयोग करना चाहे, जो आना चाहे वो वहां पर आ सकते।
इस संगठन विशेष को लेकर ये आंदोलन हो रहा है।
अरे उन लोगों ने बतेरे देखे होंगे आपने, जंतर मंतर में भी सौ लोग इकट्ठे नहीं होते उनसे, ठीक है। और जब अब उसने आंदोलन, उसने आह्वान तो पहले भी किया था, कितने लोग आए वहां मंदिर पे? मुझे किसी के माध्यम से कह रहे कि संदीप भाई से कह दो आह्वान कर दे, मत तू बुला लेना वहां पर। ऐसा है सुनो भाई, शेर तो अकेला ही काफी होता है, है ना, और शेर की खाल ओढ़ के ना भेड़िया कभी शेर नहीं हो सकता।
समाज सब समझता है, पूरे समाज में चर्चा है, किसी का आंदोलन नहीं है ये, जो संत महापुरुषों का, रविदास महाराज का आंदोलन है। और इक्कीस को ये आंदोलन खत्म होने वाला नहीं है। अगर ये सरकार नहीं मानी ना तो हम लोग इस देश में ना वो कर देंगे जो आज तक नहीं हुआ।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।